इक लेडी थी, जिसके पास कोई ज़्यादा पैसे नहीं थे, हस्बंड की डेथ हो गई थी, पेंशन के पैसों से जीवन बिता रही थी, तो मैं घटना घटी, उसके घर के बाहर एक लड़का आया, दर्वाजा के खटखट आया, वो देखती है, वो 14-15 साल का एक लड़का, जो सेल्समें था, और अपनी प्रोड़क्ट्स बेचने के लिए आया था, ये लेडी के पास उतने पैसे नहीं थे, तो उसने कह दिया, कि देख बिटा, मेरे पास इतने पैसे नहीं है, मैं तुझे गलत उमीद नहीं दूँगी, मैं तेरी चीजवस्ट वे खरीद नहीं प सकती, बट एक ये दूद का ग्लास तुझे दे सकती हो, जिसे तेरी भूख और प्यास दोनों मेट जाएगी, बच्चा दूद का ग्लास पीता है, थैंक्यू कहके चला जाता है, इस घटना को और पंदरा साल भीतते हैं, अब तो ये लेडी बहुत बुजर्ग हो चुकी है और एक दिन उनको हाट एटेक आता है, आसपरोस वाले उनको हॉस्पिलियों में भरती करते हैं और जब उनके उपर सरजरी होती है, बाद में वो ठीक होके अपनी आँखे खोलती है, तब उनको पता चलता है कि उनके उपर तो अलरड़ी एक बहुत बड़ी सरजरी हो चु और दो तीन दिन वहां पे वो इतनी उदासी के साथ बिताती है, वो सोचती है मैं किसकी मदद मांगो, आखिर में उसका डिस्चार्ज कड़े आता है, अभी भी उसको कुछ नहीं सूझ रहा है, बिकाज उसके कुछ ज़्यादा रिलेटियों नहीं थे, ऐसे कोई लोग नह तुमों से चलते हुए, रिसेप्शन के काउंटर पर पहुंचती है, सोचती है मैं उसके क्या बात करूँगी, वो कहती है मेरा बिल दिखाएए, वो बिल देते हैं, एड़ अप्रॉक्सिमेटली पांच लाक रुपे का उसका बिल आया है, वो बिल देखती है, पर उनको त इसको उन्होंने एक दूद का ग्लास दिया, दोस्तो आज वो बड़ा होके एक डॉक्टर बन चुका है, और उसी की हॉस्पिटल में ये लेडी आती है, और वो देखता है कि ओ माई गॉड, ये तो वही लेडी जब मैं कुछ नहीं था, और उन्होंने मुझे दूद का ग् आते ही, बड़ अच्छी बात क्या है, ये कुद्रत इपनी महर्बान है हम पे, कि जब हम को छोड़ते हैं, उससे कई गुना बढ़के ये लाइप में बाते हैं, हम हमेशा पूरी जिंदिगे लगे रहते हैं, दुनिया को इंप्रेस करने में, बड़ अगर सही में इंप्र इंप्रेस करना है न, तो उस उपर वाले को कीज़े, आपका intention कितना भी सही क्यों नहों, ये दुनिया सिर्फ आपका presentation देखती हैं, और आपका ये presentation कितना भी अच्छा क्यों नहों, ये उपर वाला, तो सिर्फ आपका intention ही देखता है, तो ये सदभावना की शरुआत आज स अज़ी की जाए मैं तो कहती हूं दुनिया में खुशियां फढ़ाई जाए कि अगर आप औरों के जीवन में खुशियां फैलाना भी शुरू करोगे तो वही खुशियां multiply हो के आपके जीवन में वापस आएगी भगवत कीता में बहुत ही सुन्दर कहा गया है कि इस दुनिया में कोई भी इंसान अगर दुखी है तो तुम लंबे समय तक खुश नहीं रह सकते अगर औरों को खुशिया बाटोगे तो तुम्हारे जीवन में खुशिया अपने तो कहती हूँ आज के इस दुनिया में किसी के चेहरे पे स्माइल ले आना वो भी एक बहुत बड़ा आध्यात में काम है कहते हैं एक उदास चेहरे पे एक प्यारे सी मुस्कूरा हटा जाए और अगर उसकी वज़ा तुम हो तो समझ लेना इस दुनिया का सबसे धनवान इ संप